नी तू मैं आ गया मैं प्रेगनेट है? मैं तो दो साल बाद आ रहा हूँ घर पे तू प्रेगनेट कैसे होगी मेरे बिना? अरे अब मैं आपको कैसे बताओं कि मैं प्रेगनेट कैसे? मेरे बिना तू प्रेगनेट कैसे हो गई? मेरी पीट के पिछे तो ये मूखला करवा रही थी मैं सरहद पे ड्यूटी देता हूँ देश की रक्षा करता हूँ और मैं इसी आज में था कि जब मैं रिटायर हो जाऊँगा हम दोनों हसी खुशी अपनी जिंदगी बताएंगे तुम्हारे पास तो घर में सब लोग है ना लेकिन मेरे पास सिवाए तुम्हारी यादों के कुछ भी नहीं था तुम्हारी फोटो का अपने सीने से लगा के सोता था मैं मैंने ये सोचा था कि इस बार मैं छुट्टी पे जाऊँगा हम दोनों अपना बच्चा पलान करेंगे लेकिन तू तू अपने पेट में किसी और का बच्चा पाल रही है अरे पर क्या पर अगर तुम इन चीजों के बिना नहीं रह सकती थी तुम बोल देती ना कि मैंने फोजी के साथ शादी नहीं करनी है मुझे एक नॉर्मन इंसान चाहिए जो हर बच तुम्हारे साथ रहे हर रग तुम्हारे साथ बिता सके ऐसे मुझसे शादी करके तुमने मुझे दोका क्यो दिया तुने मेरे साथ शादी इसलिए की थी थी ना ताकि तुम मेरी सेलरी का फैदा उटा सको और उन सर्वेसिस का फैदा उठा सको जे गवर्मेंट एपलोई को मिलती है अरे तुम्हारे बिना मेरी कोई फैमली नहीं है मैं सिर्फ तुम्हारे लिए चुट्टे लेकर आता था लेकिन तुम्हे तो मेरी कोई जुरूरती नहीं है मैं जा रहा हूँ बापस तुम उसी के साथ रो जिसके साथ ये मूँ काला करवाया है अरे पर मेरे बात तो सुनिया अरे अरे अब मेरे बात सुनिया तो सही कहा जा रहे मेरे बात तो सुनिये सुनने को बचा ही क्या है अब मेरे पेट में कोई बच्चा नहीं है क्या बगवास कर रही है क्या ड्रामा है यह साफसाफ पदा चल रहा है कि तुम्हारे पेट मेस बच्चा है है incnesota हिए मेरे पेट में बच्चा नहीं बल्कि यह था मि आपके साथ मजाय कर रही थी सोचा आपके साथ प्रांग करती हूँ क्या जीजू आप आगे क्या दीदी आपने मेरे विगाई प्रैंक स्टार्ट कर दिया हमने मिल के प्लान बना था ना कि हम जीजू पर साथे प्रैंक करेंगे और यह देखो मैं केक भी ले के आया था तो चुप रहे एक सकिन मैंने सोचा था आपके साथ थोड़ा मजाग करूँगी आपके टांग खीचूँगी लेकिन मेरे इस मजाग की वज़े से हाज आपकी गिरी हुई सोच का पता लग गया मुझे आप मेरे बारे में ऐसी सोच रखते हो और क्या का था आपने कि मैं पिछे से मूँ काला करवारी हूँ हरे मुझे सब याद है शादी के वग जो मैंने आपसे वादे कि एधर मुझे सब याद है मैं जानती हूँ मेरे एक फौजी से शादी हुई है मैं जानते हूँ कि आपके लिए देश की ड्यूटी करना कितना जुरूर ही है आपको अपनी ड्यूटी के लिए मुझसे महीनों दूर रहना पड़ता है कई बारे तो साल निकल जाते है मैं घर पे आपको इंतिजार करते रहती हूँ अपने बिना सोचे समझे ये कह दिया कि मैं किसी और के साथ जी इस मजाग की वज़े से आपके गिरी होई सोच मुझे पता लगी कि आप मेरे बारे में क्या सोचते हो पेट देखानी मेरा और नजाने क्या कुछ सोच लिया मेरे बारे में निरा नुझे कुछ सुना दिया, थोड़ा सा भरोसा किया होता मुझे, मैं तुम्हारी बीवी हूँ, लेकिन नहीं, तुमने मजहे बोलने तक मोका ने दिया और नजाने मेरेबारे में क्या कुछ सोच लिया, आज आपने शक करके न, मेरा दिल तोड़ दिया सस्च में मुझे खाना त्शिए creeping cafe सामा मुंझे मालूं पालवा कि तुम मेंसे बहुत बड़ी गलती हो गी अमिजी निफार ता कि तुम मेरे साथ प्रैंक कर रही हो कि मेरे साथ मजा कर रही हो और मैंने बिना I'm really very sorry, मुझे माप कर दो, और मुझे प्रॉमिस करता हूँ, कि आज के बाद तुम पर कभी शक नी करूगा, और मुझे हैसास हो गया, कि बिना बात जाने कभी रेक्टिन नी करना चाहिए, तुम मेरे आने पर इतना एक्साइटेड थी, ये प्रैंक और ये केक, I'm sorry, मैंने सा मुझे माप कर दो, हाँ जाने अन जाने में न, आपने इतना कुछ बोलके, मेरा बहुत दिल दिखाया है, आज के बद कोई भी डिसीजन लेने से पहले न, पोरी बात जान लेना, पक्का, आज के बद कभी ऐसे नी करूँगा,